नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है हमारे चैनल पर आशा करती हूँ कि आप सब स्वस्तों ठीक होंगे तो चलिए इसे के साथ बढ़ते हैं आज के खबरों की ओर दोस्तों देश में कोरोना दिन बढ़ता ही जा रहा है जिसके वज़े से लोगों को और भी जादा नुकसा हो रहा है अब इसी के चलते आज पीम मोदी ने एक बड़ा एलान किया है जिसके वज़े से इस नुकसान की कुछ हद तक भरपाई की जा सकती है अब मोदी जी ने क्या कहा इसकी सधी जानकारी हम आपको इस वीडियो में देंगे बस आप इस वीडियो के साथ अंतर तक बन में तीन बड़े अधिकार पीम मोदी ने किया एलान साथ ही बताएंगे भारत में फिर से होगी तक टॉक की एंट्री ये कंपनी खरीद सकता है कारोबार वहीं खुश खबरी ट्रंप ने दी एच वन भी वीजा नियमों में ठील काम पर वापस लोट सकेंगे भारतिया साथ साथ ही बताएंगे पूर्वर राष्ट्रपती प्रणबो खरजी की मोद की उड़ी अफवा परिवार और अस्पताल ने कहा ये जूट है इसी के साथ अगली खबर में आपको बताएंगे आज आपके राजे का मोसम का हाल वहीं बताएंगे पेट्रोल डीजल की आज के दा साथ ही अब तैल लिमिट में मिलेगा पेट्रोल डीजल जाने कार को कितना मिलेगा तेल वहीं 18 करोड पैन कार धार को ने नहीं कराया ये काम साथ महीरे तक की है मोहलत साथ ही बताएंगे नेश के लाखों लोगों को भाई पेम मोदी की ये योजना 41 दिनों में आए इतने यहां दोस्तों ऐसे और भी कई बड़ी खबर और अपडेट निकल कर आ रही है जिनके सठीक जानकारी हम आपको इस वीडियो में देंगे लेकिन उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है मुझे इस वीडियो को बनाने में बहुत महनत लगती है इसलिए इस महनत क देगा ताकि आपको दिन भर की बड़ी खबरों की जानकारी लगातार मिलती रहे तो चलिए दोस्तों एक एक करके सभी बड़ी खबरों के बारे में जान लेते हैं इसलिके साथ ही आईए आज की सबसे पहली बड़ी खबर पर नज़र डालते हैं नेश में करोना मरीजों का आकड़ा बढ़ कर 30,96,638 हो गया है पिछले 24 घंटों में रिकॉर्ड 66,999 नई मरीज बड़े एक दिन में मरीजों के मिलने की संख्या सबसे ज्यादा है इसके पहले 8 अगस्त को 65,156 नई मरीज मिले एक दिन में 942 लोगों की जान गई बदवार 24 घंटे के अंदर रिकॉर्ड 57,769 लोग ठीक हुए एक दिन में ठीक होने वाले मरीजों का आकड़ा सबसे ज्यादा है स्वास्तम अंतराले की ओर से जारी ताज़ा अपडेट के अनुसार देश में अभी कोरोना के 6,43,622 एक्टिव केस हैं कोरोना की वज़ा से अभी तक 47,33 महीजों की जान जा चुकी है इसी के साथ बढ़ते हैं अगली खबर की ओर बड़ी खबर PM मोधी ने किये बड़े ऐलान जे हां इमानदार टैक्सपेर्स को प्रोटसाहन और कर प्रनाली में पारदर्शिता बढ़ाने के लिए PM ने गुरवार को एक नए खास प्लेटफोर्म की शुरुबात की इस प्लेटफोर्म का नाम Transparent Taxation Honoring the Honest दिया गया है इस मोगी पर PM ने कहा ये प्लेटफोर्म 21 सदी के टैक्स सिस्टम की शुरुबात है जिसमें Face Less Assessment, Appeal और Taxpayers Charter जैसे बड़े रिफोर्म है इस नए टैक्स प्लेटफोर्म के तहत करदाता को Face Less Assessment, Taxpayers Charter, Face Less Appeal की सुविधा मिलेगी साथी अब टैक्स देने में आसानी होगी तक्नीक के सहायता से लोगों पर भरोसा जताया जाएगा PM मोदी ने कहा अब जान पहजान का मुखा खतम हो गया ट्रांसफर पोस्टिंग के मामलों से रहत मिलेगी अब आएकर विभाग को टैक्स प्लेटफोर्म के शुरुबात की इस दोरान PM ने कहा देश का इमानदा टैक्स पेर राश्ट्र निर्मार में बहुत बड़ी भूमे का निभाता है वही कॉंग्रेस सरकार की कम्यों को बताते हुए PM ने कहा एक दोर था जब हमारे यहां रिफॉर्म की बहुत बाते होती थी कभी मजबूरी में कुछ फैसले लिये जाते थे कभी दबाव में कुछ फैसले हो जाते थे तो उन्हें रिफॉर्म कहा जाता था इस कारण इच्छित परिणाम नहीं मिलते थे अब ये सोच और अप्रोच दोनों बदल गई है इसे के साथ बढ़ते हैं अगली खबर की ओर पूर्वर राष्ट्रपती प्रणम मुखर जी की हालत अभी भी गंभीर है वो लगातार वेंटिलीटर सपोर्ट पर है इस भी शोशल मीडिया पर उनकी मोद की अफवाही भी उड़ी ट्विजर पर प्रणम मुखर जी की मोद की अफवाह ट्रेंड हो रही है लेकिन परिवार और हॉस्पिटल की तरफ से ये साफ कर दिया गया है कि प्रणम मुखर जी अभी जिन्दा है वो वेंटिलीडर पर है फोरवर राष्ट्रपती की बेटी और कॉंग्रेस नीता शर्मिष्ठा मुखर जी ने ट्वीट करते हुए कहा उनके पिता के बारे में जो भी अफवाह उड़ाई जा रही है वो बिलकुल जूट है उन्होंने मीडिया से आगरह किया है कि वो उन्हें कोल ना करे शर्मिष्ठा ने ये भी कहा कि वो अपना मुबाइल फ्री रखना चाहती है जिससे उन्हें हॉस्पिटल से पिता के हैल्थ को लेकर जानकारी मिलती रहे खुश खबरी ट्रम सरकार ने नर्मी वरत्ते हुए H-1B वीजा के लिए कुछ नियमों में ठील दी है जिसका सीधा असर अमेरिका में काम कर रहे है भारतियों को मिलने वाला है इस ठील के बाद H-1B वीजा धारकों को अमेरिका में फिर से प्रवेश की अनुमती मिल सकेगी हलांकि ये छूट सिर्फ उने ही मिल सकती है जो उनी नौकलियों को वापस से जॉइन कर रहे है जहां दो वीजा प्रतीबंद की घोशना से पहले काम करते थे नई नौकलियों को फिलहाल ये छूट नहीं दे जाएगी अमेरिकी विदेश मंत्राले के सलहकार ने कहा आश्रितों को भी प्राथमिक वीजा धारकों के साथ यात्रा करने की अनुमती दी जाएगी साथ ही बताती चले कि अमेरिकी सरकार्णी छूट उन लोगों को दी है इसी के साथ बढ़ते हैं अगली ख़बर की ओर नेश में युवाओं के पसंदिदा चाइनीज आप टिक टॉप की एक बार फिर से एंट्री हो सकती है रोइटर्स की एक रिपोर्ट के अनुसार रिलाइंस इंडस्ट्री इस टिक टॉप के भारतिय कारोबार को खरीच सकती है रिपोर्ट में कहा गया कि टिक्टॉक की पैरेंट कंपनी बाइक डांस और मुकेश अमबानी के स्वामित्व वाली रिलाइंस इन्रस्ट्री इस लिमिटेट के वीच बाचीत हो रही है हलांकि दोनों कंपनिया अभी किसी भी सोधे पर नहीं पहुची है रिलाइंस और टिक्टॉक की और से अभी तक मामली में कोई प्रतिक्रिया नहीं दी गई आपको बता दे कि वीते जुलाई महिने में भारत ने टिक्टॉक समेथ उन्साठ चीनी एप को बैन किया था दोस्तों वीडियो में अभी और भी कई महतोपोर्ण खबरी बाकी है इसलिए वीडियो के साथ बनी रहिए तो चली बढ़ते हैं अगली खबर की ओड सरकारी तेल कंपनियों के द्वारा आज पेट्रोल और डीजल की कीमत में कोई बदलाब नहीं हुआ ये दिली मुंबाई और चेने और कॉलकाता में पेट्रोल और डीजल के दाम में पहले की तरह ही है आज दिली में पेट्रोल की कीमत 80. associ.43 और डीजल 73.56 और डीजल 73.56 रुपे प्रती लीटर है महीं मौसम की बात की जायत अगले 24 घंटों के दोरान मौनसूं की व्यापक प्रदर्शन गुष्रात, पूर्वी राजस्थान, कॉंकन गूबा, उतर प्रदेश, मध्या प्रदेश, हिमालाई, पश्चिम बंगाल, सिक्किम, असम, मेघालय, आंदर प्रदेश और तेलंगान मौसम विभाग ने अगले 24 घंटों के दोरान अलवर, भरकपुर, भील वाड़ा, जैपुर, सहित राजस्थान के पूर्वी हिस्से के कई भागोवे भारी बारिश के संभावना जताई पलवल, पानीपत, करनाल के अधिकान स्थानों पर हलके से मथ्यम तिवरता की बारिश होगी इसी के साथ बढ़ते हैं अगली खबर की ओर देश में कोरोना वायरस माहवारी के बीच पेट्रोल और डीजल भी तैलिमिट में मिलेगा कोरोना वायरस के वजए से मिजोनम में तेल के टैंकर नहीं पहुच पा रहे हैं जिसके चलते पेट्रोल और डीजल की किल्लत हो गई अब राज में स्कूटर के लिए सिर्फ 3 लिटर, बाइक के लिए 5 लिटर, कार के लिए 10 लिटर पेट्रोल और डीजल की लिवट तै की गई है नैक्सी कैब, फिक आप ट्रक और मिनी ट्रक में सिर्फ 20 लिटर डीजल ही भरवाया जा सकता है सिजी बस और अने ट्रक की लिमिट सो लिटर तै की गई, पेट्रोल डीजल केबल बाहनों में ही भरवाया जा सकता है ग्यालिन या किसी में अने सामान में तिल भरवानी पर पूरी तरह से रोक जारी रहेगी वही केंदर सरकार की ओसे जारी आकड़े बताते हैं कि देश के करीब 18 करोड पैन कार्ड आधार से लिंक्ड नहीं है आकड़ों के अनुसार बायोमेट्रिक पहचान पत्र आधार से अब तक 32.79 करोड स्थाई खाता संख्यार जोड़े जा चुके हैं अगर आप भी इसी सूचे में शामिल है तो आपके लिए सिर्फ साथ महीने की मौलत है दरसल बीते दिनों कोरोना संकट को देखते हुए सरकार ने फाइनन्स से जुड़ी कई एहम डेडलाइन को आगे बढ़ा दिया था इसी में से एक डेडलाइन पैन और आधार कार्ड लिंकिंग की है अभी 31 मार्च 2021 तक पैन और आधार को लिंक कराने की मौलत मिली है आएकर विभाग के अनुसार अगर पैन को निर्धारित अवधी में आधार से नहीं जोड़ा जाता है तो वो निश्क्रिया हो जाएगा इसी के साथ बढ़ते हैं अगली खबर की ओर श्रशान सिंग राजपूत पौत मामले की जाच के लिए परिवार लगातार CBI जाच की मांग कर रहा है इसी मामले में आज सुप्रीम कोट भी अपना फैसला दे सकता है सुप्रीम कोट के फैसले से पहले श्रिशान सिंग राजपूत की बहन श्वेता सिंग कीरती ने एक वीडियो जारी करके फैन से अपील की कि वो CBI जाज की मांग करे उन्होंने कहा कि सभी को एक साथ आगे आना होगा और CBI जाज की मांग के लिए आवाज उठाए जानी चाहिए श्रिशान सिंग राजपूत मामले की CBI जाज के लिए अपनी आवाज उठाए और न्याज की मांग कीजे बड़ी खबर मौधी सरकार ने पी-म स्ट्रीट वेंडर्ज आत निर्भर निधी योजना को आवास इवं शहरी कार्य मंत्राले ने आत निर्भर भारत अभियां के तहत लौँच किया मंत्रालाई के अनुसार इसका ओदेशन शहरिक शेत्रो और उसके आसपास के अर्ध शहरी क्रामेंट शेत्रो के लगवग 50 लाग स्ट्रीट वेंडर्ज रेडी पट्री वाले छोटे व्यापारी को कोविड-19 लोकडाउन के बाद फिर से अपनी कारोबार को शुरू करने के लिए विना किसी गैरंटी के एक साल की अवधी के लिए 10,000 रुपए तक का कारेशील पूझी रिंगी सुवधा देना है इसके तहर तरण के इंडिया में तो भुक्तान करने पर प्रोचान के रूप में प्रती वर्ष 7% की ब्यास सबसीरी निर्धायत डिजिटल लेंग देन करने पर सालाना वारोसो रुपए तक का कैश पैक और आगे फिर से रण पाने की पातरता भी प्रतान की गई दोस्तो हज की वीडियो में बस एतना ही अगर आपको भी एक खबर अपने मोबाइल पर हर दिन यूँ ही चाहिए तो इस वीडियो के नीचे दिये गए लाल बटन को दबा कर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे और साती में दिये गए इस घंटी को भी दबाएं और अगर आ अपना नाम नीचे कमेंट बोक्स में जरूर लिखेजिए तो अपना नाम नीचे कमेंट बोक्स में जरूर लिखेजिए फिर मिलते हैं कल जय हिंद धन्यवाद